एपिसोड 2227। ब्लैक ड्रैगन आकाश में वीर से मिला, और ऐसा लग रहा था कि गॉडजिला एक चींटी से टकरा रहा है। शक्तिशाली ब्लैक ड्रैगन के सामने वीर का हाथ कुछ भी नहीं था। लेकिन अगले सेकंड में ब्लैक ड्रैगन का शरीर वीर के हाथ के ऊपर ढीली धूल के अलावा कुछ नहीं बन गया। सारा शरीर चूर्ण में चकनाचूर हो गया। ब्लेरिग ब्लैक विजार्ड एल्डर ने खून की खांसी की और उसने अविश्वास से देखा। ब्लैक ड्रैगन स्पीयर उसका जीनो कोर था और इससे पहले कभी नहीं तोड़ा गया था। वीर ने सिर्फ एक थप्पड़ से उसे तोड़ा था। ब्लैक विजार्ड एल्डर को खोखला और डर लग रहा था, और यह सिर्फ ब्लैक विजार्ड एल्डर की तरह महसूस नहीं कर रहा था। अन्य बुजुर्गों ने वीर को हेक्वीन से देखा और भागना चाहते थे। उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि ब्लैक ड्रैगन स्पीयर धूल बन गया है, और वे यह सोचकर कांप गए कि अगर ऐसी शक्ति उन पर आ जाए तो क्या हो सकता है। प्राचीन शैतान ने बुजुर्गों को भयभीत देखा, लेकिन वह अप्रभावित लग रहा था। एक डरावनी मुस्कान के साथ उन्होंने कहा, यह थोड़ी जल्दी है, लेकिन यह अभी होना है। प्राचीन शैतान अपने सफेद गधे के ऊपर कूद गया। एक हाथ में उन्होंने एक चर्मपत्र रखा था। अपने दूसरे में उसने अपने कंकाल का हार पकड़ लिया। उसके मुंह ने कुछ पाठ को एक अश्रव्य मात्रा में पढ़ा। जैसे ही उसने पढ़ा, कंकाल काली आग से धधकने लगा। उसी समय छाया आश्रय पर हमला करने वाले एलियन और स्पिरिटें एक काली आभा में आच्छादित थीं। बड़ों के साथ भी ऐसा हुआ था। शैतानी आभा आग के बाद राख की तरह थी। जैसे जैसे राक्षसी आभा बढ़ती गई, कई एलियन हार के ऊपर उड़ गए। प्राचीन शैतान, तुम क्या कर रहे हो? कई प्राचीन सदमे में थे और वे प्राचीन शैतान पर दहाड़ते थे। प्राचीन शैतान ने कोई उत्तर नहीं दिया, वह जहां था वहीं पड़ रहा था। उसने हार को तब तक सहलाया जब तक कि आकाश में अंधेरा न हो गया। वे सभी आसुरी प्रभाएं उसके पास वापस आने लगीं। एक बुजुर्ग इतना पागल था, उसने प्राचीन शैतान पर हमला करने के लिए एक जीनोकोर का इस्तेमाल किया। लेकिन जैसे ही हमला करीब आया, जीनोकोर तुरंत टूट गया।
यह काले धुएं के बादल में बदल गया। जब वह प्राचीन शैतान के पास पहुंचा तो वह उस आसुरी आभा का हिस्सा बन गया। उस बुजुर्ग ने अपना जीनो कोर खो दिया था, और इससे वह बुरी तरह घायल हो गया था। लेकिन फिर भी, वह जो खून खांसता था, वह काले धुएं के झोंके में बदल गया जो कि प्राचीन शैतान की ओर बह गया। हर कोई दंग रह गया, और उन्होंने महसूस किया कि यह केवल उनके साथ हो रहा था। आश्रय के अंदर एलियन के साथ ऐसा कुछ नहीं हो रहा था। प्राचीन शैतान, तुमने क्या किया? सेक्रेड के नेता ने गुस्से में उससे पूछा। स्पिरिट होते हुए भी उसे लगा जैसे उसका शरीर भी काला धुआं बन रहा है। उसे जवाब नहीं मिला। प्राचीन शैतान बस उस मंत्र को पढ़ना जारी रखता था जिसे कोई सुन नहीं सकता था। एल्डर यिन और हॉर्न डेविल अल्फा सदमे में थे। मेंजा रहेजा ने एक तीर चलाया और सींग वाले एलियन के सींग को तोड़ने में कामयाब रहे। लेकिन जब वह सींग अलग हो गया, तो वह गिर गया और एक और राक्षसी बुद्धि बन गया जो प्राचीन शैतान की ओर बढ़ गया। गु किंगचेंग ने हमले का एक मौका देखा, लेकिन वो एल्डर येन के पीछे नहीं गई। उसने बस उसे जाने दिया। उसने आकाश में प्राचीन शैतान को देखा, जो एक असली दानव की तरह लग रहा था। ऐसा होने पर लड़ाई ठप हो गई थी। आश्रय पर हमला करने आए कई एलियन ने भागने की कोशिश की। लेकिन वे खिंचाव का विरोध नहीं कर सके, और उन्हें राक्षसी बुद्धि भी बना दिया गया। यहाँ तक हॉर्न डेविल अल्फा और एल्डर यिन भी भागना चाहते थे। प्राचीन शैतान ने खोपड़ियों से बने हार को नीचे फेंक दिया। यह एक रिंग में बदल गया और घूमने लगा। शैतानी आभा रिंग की ओर यात्रा करने लगी, जो एक ब्लैक होल की तरह दिखने लगी जैसे उसने सब कुछ अंदर खींच लिया। वे सभी बुद्धिमान ब्लैक होल में प्रवेश कर गए, और यह एक मुड़े हुए काले सूरज की तरह लग रहा था। प्राचीन शैतान के मंत्र में एक शांत आवाज थी। ऐसा लग रहा था जैसे आप इसे सुन सकते हैं, लेकिन साथ ही आप नहीं सुन सकते। एलियनियों और स्पिरिटों ने शोर सुना। वे सिर पकड़कर तड़प तड़प कर जमीन पर लुढ़क गए। उनके शरीर तेजी से मुरझा रहे थे। उनमें से काली पुतलियां निकली और सीधे उस अशुभ सूर्य के पास चली गईं। यहाँ तक एल्डर यिन और सेक्रेड के नेता भी जमीन पर इधर उधर कराह रहे थे।
वे अब पहले की तरह मजबूत नहीं दिखते थे। हॉक सम्राट भी दर्द में था। उसका शरीर लुप्त हो रहा था और एक लाख मील दूर स्पिरिट स्टोन भी लुप्त हो रहा था। हमें प्राचीन शैतान को मारना है या हम मर चुके हैं। एक बुजुर्ग चिल्लाया। वह दर्द में था और उसने प्राचीन शैतान को मारने की कोशिश की। बाकी सबका भी यही विचार था। वे सभी उस दर्द को सहने की कोशिश कर रहे थे जो वे महसूस कर रहे थे और प्राचीन शैतान पर हमला किया। हालांकि प्राचीन शैतान अभी भी बना हुआ था। वह जादू की तरह दिखने वाले उस अजीबोगरीब मंत्र को पढ़ता रहा। हालांकि जब प्राचीन करीब आए तो वे तुरंत ही काले वसीयत में बदल गए। और जब एक बुजुर्ग ने इसे प्राचीन शैतान के करीब बनाया तो राक्षसी सूर्य ने स्पिरिट को सीधे अंदर खींच लिया। हर कोई स्तब्ध रह गया। सूरज एक खोपड़ी की तरह दिखने लगा क्योंकि उसने पास के बड़े को खा लिया और सब बुरा लग रहा था। एक बुजुर्ग बिना किसी हंगामे के पूरी तरह से गायब हो गया। अभिजात वर्ग के पास कोई सुराग नहीं था कि क्या करना है, इसलिए वे केवल निराश और डरे हुए वहां खड़े रह सकते थे। अगर वे चले गए तो वे राक्षसी सूर्य से भस्म हो जाएंगे। अगर वे रुक गए तो यह केवल कुछ समय की बात होगी जब तक कि वे एक राक्षसी बुद्धि नहीं बन जाते। पूरी दुनिया काली, दुर्भावनापूर्ण आभा में डूबी हुई थी। प्राचीन शैतान और उसका राक्षसी सूर्य दोनों ही संसार बन गए, जैसे कोई शैतान पृथ्वी पर घूम रहा हो। गु किंचेंग ने अपनी तलवार खींची। तलवार दबंग थी, सूर्य और प्राचीन शैतान की ओर खिसक रही थी। तलवार की रोशनी दूर चली गई, लेकिन फिर सूरज एक बड़ी रीपर जैसी खोपड़ी में बदल गया। इसने गु किंचेंग की दबंग तलवार की रोशनी को निगल लिया।